हेलो फ्रेंड्स, आप सभी कैसे हैं? आई I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपने लंबे काले घने मोटे बाल चाहते हैं तो आप एक बार इस घरेलू नुस्खे को ज़रूर अपनाइएगा। ये बहुत ही बढ़िया घरेलू नुस्खा है। तो इसको बनाने के लिए ना आपको यहाँ पर मुल्तानी मिट्टी लेनी है फ्रेंड्स। किसी कटोरी में इसको ऐड कर देना है। मुल्तानी मिट्टी जो होती है ये बहुत ही अच्छी होती है। इससे हमारे बाल लंबे काले घने मोटे हो जाते हैं। पहले दादी नानी के ज़माने में वो लोग इसी से अपने बालों को धोती थी मुल्तानी मिट्टी से, तो जिससे कि उनके बाल काफ़ी लंबे घने मोटे होते थे, हेयर फॉल कभी नहीं होता था। तो अब आपको ना इस मुल्तानी मिट्टी में एक कप के लगभग वाटर यानी कि पानी कर देना है और लगभग इसे आधा घंटा तक भीगे रहने देना है। जब ये अच्छे से भीग करके तैयार हो जाएगी तो फ्रेंड्स आपको ना इसको चम्मच से अच्छे से चलाना है, मिक्स करना है। देखो ये अच्छे से मिक्स हो चुकी है फ्रेंड्स। तो मैं आपको बता रही हूँ ये बहुत ही अच्छी होती है बालों के लिए। आपको इसके, इसको यूज़ करने के बाद आपको कोई भी केमिकल प्रोडक्ट यूज़ नहीं करना है। मुल्तानी मिट्टी जो होती है ये हमारे सफ़ेद बालों को काला करती है, इससे हेयर ग्रोथ अच्छी होती है, hairfallcontrol होता है इससे और स्कैल्प भी अच्छे से साफ़ हो जाती है। फिर आपको इसमें वन टेबल स्पून के लगभग कर्ड यानी कि दही डालना है, इसमें ऐड करना है। फ्रेंड्स दही जो होता है ये आजकल सभी के किचन में पाया जाता है, इसमें आपका कोई खर्चा भी नहीं है। और दही में जो होते हैं ये लैक्टिक एसिड वगैरह होता है जो हमारे स्कैल्प को साफ़ करता है, हेयर फॉल को रोकता है, हेयर ग्रोथ करता है, नए बाल उगना शुरू होते हैं। इससे बाल जो होते हैं बहुत ही चमकदार काले लंबे घने बाल उग जाते हैं इससे। तो फ्रेंड्स आपको दही के बारे में मैंने बता ही दिया है और आपको इस दही को अच्छे से मिक्स करना है। दही से क्या होता है फ्रेंड, डैंड्रफ वगैरह या खुजली इन्फेक्शन जैसी भी समस्या हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। फिर आपको यहाँ पर लेमन यानी कि नींबू लेना है। सर्दियों में बहुत ज़्यादा खुजली हो जाती है, स्कैल्प में डैंड्रफ हो जाता है, तो आपको आधा नींबू इसमें ऐड कर देना है। नींबू से क्या होता है, खुजली, डैंड्रफ और इससे ना हेयर फॉल भी कम होता है, बाल बे-, बेहद चमकदार और लंबे खूबसूरत हो जाते हैं। तो आपको ना नींबू ऐड करने के बाद इन तीन चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स। अब आपको इसका यूज़ किस तरीके से करना है, चलो मैं ये बता भी देती हूँ आपको। तो आपको ना इसका यूज़ हफ्ते में दो बार ज़रूर करना है। अपने हेयर यानी कि अपने स्कैल्प में अच्छे से लगाना है। फिर अच्छा हल्का से मसाज करने के बाद आपको जस्ट ठंडे यानी कि ताज़े पानी से आपको अपने हेयर को वॉश कर लेना है फ्रेंड्स। इसका रिजल्ट जो आपको देखने को मिलेगा एक हफ्ते के अंदर अंदर आपके बाल बहुत लंबे काले घने मोटे हो जाएंगे और बा-, बालों में एक अलग सी चमक हो जाएगी, बाल बहुत ही खूबसूरत घने हो जाएंगे और सफ़ेद बालों की समस्या भी हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो मेरे चैनल को subscribe करें और वीडियो को like करें, comment करके ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स इससे ना स्कैल्प में गंदगी, इन्फेक्शन, खुजली, डैंड्रफ जैसी समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। और आपको इसको लगभग दो से तीन हफ्ते तक कंटिन्यू लगाना है, जिससे कि आपको इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा बहुत ही अच्छा। आप सारे केमिकल प्रोडक्ट्स भूल जाओगे। मार्केट में आपने बहुत सारे केमिकल प्रोडक्ट्स होते हैं, इनसे आपके बालों पर कोई असर नहीं होता, पर ये आपको एक हफ्ते के अंदर अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट दिखाएगी। तो फ्रेंड वीडियो को देखना बिल्कुल भी नहीं भूलें।